नमस्कार दोस्तों, बीसी यानी Bollywood chaloge में आपका स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं PATHAAN movie के तीसरे दिन के Box office collection के बारे में और इसी के साथ चर्चा करेंगे कि ये Movie अपने चौथे दिन यानी कि शनिवार वाले दिन कितना Collection और कर सकती है। तो चलिए दोस्तों, बगैर किसी देरी के video स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका साथी रोहित त्रिपाठी। देखा जाए जिस हिसाब से इस Movie ने पहले दिन ताबड़तोड़ कमाई करी थी और पहले दिन इस Movie ने Box office में तिरपन से चौवन करोड़ के लमसम का Box office collection करके एक रिकॉर्ड बना दिया था और वहीं वर्ल्ड वाइड इस Movie ने 90 से 100 करोड़ के बीच का आंकड़ा रहा था। और वहीं अगर हम दूसरे दिन की बात करें दोस्तों, तो दूसरे दिन भी इस Movie ने यानी 26 जनवरी वाले दिन रिकॉर्ड तोड़ कमाई करी थी। इसने Box office में खाली 55 करोड़ रुपए का Collection किया था और ऑल ओवर इंडिया वर्ल्ड इसने 100 करोड़ का आंकड़ा छू लिया था। यानी कि देखा जाए इस Movie ने दो दिन के अंदर ही 200 करोड़ के आंकड़े को छूते हुए दिख रही थी वर्ल्ड वाइड। अगर हम इसके तीसरे दिन के Collection की बात करें तो तीसरे दिन भी ये Movie ने काफ़ी अच्छा Box office collection किया है दोस्तों। इसने तीसरे दिन Box office में किया है 45 से 50 करोड़ रुपए का Collection और इसके all over India gross collection और वर्ल्ड वाइड Collection की बात करें तो दोस्तों ये Movie तीसरे दिन इस Movie ने 80 से 90 करोड़ रुपए का वर्ल्ड वाइड Collection किया है। यानी कि देखा जाए तो तीन दिन में इसका टोटल जो Collection हो रहा है वर्ल्ड वाइड वो हो रहा है 270 से लेके 300 करोड़ के बीच का। यानी कि देखा जाए इस Movie ने अपने Budget को क्रॉस कर दिया है। तीन दिन में ही इस Movie ने अपने Budget का Collection निकाल लिया। वहीं अगर हम इसके चौथे दिन के Collection की बात करें यानी चौथे दिन शनिवार को, शनिवार को मेरा आंकड़ा है कि ये Movie Box office में कम से कम 40 से 45 करोड़ रुपए कमाते हुए दिख रही है। और वर्ल्ड वाइड बात करें तो वर्ल्ड वाइड भी ये Movie 70 से 80 करोड़ रुपए कमाते हुए दिख रही। अगर ये Movie कमा लेती है तो चौथे दिन इसका जो वर्ल्ड वाइड Collection हो जाएगा वो हो जाएगा 350 करोड़ के अल्ले पल्ले। और अगर हम इंडिया Collection की बात करें Box office collection में भी ये Movie 200 करोड़ के आंकड़े को छूते हुए दिख रही है अपने चौथे दिन। तो दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या ये चौथे दिन इतना Collection कर पाएगी कि नहीं? please comment में हमें ज़रूर बताएं। हम आपके लिए ऐसी video बनाते रहेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।